होली आने वाली है और कच्चे कटहल की सब्ज़ी तो बनानी बनती है। तो चलिए Bhawna's Diary में आज बनाते हैं कच्चे कटहल की सब्ज़ी। यहाँ मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का कटहल और इसे काट कर छोटे छोटे चंक्स में काट लिया है। इसे हम आधा ग्लास पानी डालकर कुकर में सिर्फ़ एक विसल आने तक तेज़ आँच पर उबालेंगे। एक कढ़ाई में सरसों तेल डालेंगे और ये देखिए कटहल बिल्कुल पक गया है, लेकिन थोड़ा सा कड़क है, गला नहीं है ज़्यादा। तो इसे हम अच्छे से कम आँच पर फ्राई करेंगे। जब तक कटहल फ्राई हो रहा है, बनाएँगे एक मसाला जिसमें डाल रहे हैं लहसुन, लाल मिर्च, अदरक, डेढ़ प्याज मैंने लिया है यहाँ पे और एक चम्मच जीरा। साथ में डाल रही हूँ कुछ खड़े मसाले, नाम स्क्रीन पे दिया हुआ है। एक दूसरी कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ फिर से सरसों का तेल, थोड़ी सी दालचीनी, तेज़पत्ता और लाल मिर्च और डाल रही हूँ अढ़ाई से तीन प्याज है स्लाइस में कटा हुआ और उसमें मैं डाल दे रही हूँ थोड़ा सा नमक। ये नमक थोड़ा अलग दिखेगा दोस्तों, इसके लिए आप मेरा सनी कटा प्लांट का वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे मसाला डालने के बाद मैंने यहाँ पे डाल दिया धनिया, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी। तो इन सभी चीज़ों को, मसालों को मिक्स करेंगे और अच्छे से फ्राई करेंगे। आधा मसाला फ्राई होने के बाद हम कटहल को भी इसमें मिला देंगे और ढक ढक के कटहल और मसालों को कम आंच पर अच्छे से फ्राई करेंगे।
मसाला अच्छे से फ्राई होने के बाद दो टमाटो की प्यूरी हम इसमें डालेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके पाँच से सात मिनट फिर से पकाएँगे। और ये लीजिए हमारी सूखी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है और थोड़ी पानी डालकर ये हमारी ग्रेवी भी तैयार है।